हेलो फ्रेंड्स, मैं Annu स्वागत करती हूँ आप सभी का प्रेगनेंसी से संबंधित एक नई वीडियो में। आज की वीडियो में हम ultrasound के बारे में बात करेंगे। ये जो ultrasound है वो सेकंड ट्राइमेस्टर का ultrasound है। इसमें बेबी की मूवमेंट देखी जाती है, बेबी की ग्रोथ के बारे में पता चलता है और बेबी के बारे में पता चलता है कि बेबी कैसा है। तो फ्रेंड्स, डॉक्टर ultrasound क्यों कराते हैं? डॉक्टर ultrasound इसलिए कराते हैं ताकि बेबी के बारे में पता चले कि बेबी की ग्रोथ हो रही है, उसकी पोजीशन क्या है, उसकी कंडीशन क्या है, बेबी नॉर्मल है या नहीं है। तो फ्रेंड्स, ultrasound के माध्यम से ये भी पता लग जाता है कि गर्भ में पल रहा शिशु लड़का है या लड़की है। लेकिन हमारे देश में लिंग निर्धारण कराना कानूनन अपराध है और ना ही मेरा चैनल इस चीज़ को बढ़ावा देता है। आज के ज़माने में लड़की और लड़का दोनों समान है। तो फ्रेंड्स, प्रेगनेंसी की दूसरी ट्राइमेस्टर में लिंग का निर्धारण भी हो जाता है कि घर में पल रहा शिशु लड़का है या लड़की है। तो ultrasound के माध्यम से वो भी पता चल जाता है, क्योंकि सेकंड मंथ में बेबी के जननांग विकसित हो जाते हैं, जिससे उनके जननांगों के बारे में पता लग जाता है, उसके जो प्राइवेट पार्ट होता है वो बन जाता है। तो फ्रेंड्स, वैसे तो बेबी चौदह वीक से मूवमेंट करना शुरू कर लेता है, लेकिन हमारा गर्भाशय और बेबी की ग्रोथ कम होने के कारण हमें मूवमेंट का पता नहीं चलता है। जब बेबी सेकंड ट्राइमेस्टर यानी कि पाँचवें छठवें महीने में आ जाता है तो हमें मूवमेंट महसूस होने लगती है, हमारा बेबी किक करने लगता है और ये सारी चीज़ें ultrasound में साफ-साफ दिखाई देती है। तो आप लोग वीडियो को पूरी देखना।